जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नया एजुकेशनल वीडियो में। आज हम microsoft excel में डाटा टैब का व्हाट इफ एनालिसिस के अंदर जो डाटा टेबल ऑप्शन है इसके बारे में सीखेंगे। ये डाटा टेबल ऑप्शन से हम लोग एक टेबल ड्रॉ करते हैं जिसमें आप सीरीज वाइज बहुत सारे टेबल एक साथ ड्रॉ कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एंड तक आप ज़रूर देखें और ये सीखें। सबसे पहले यहाँ पे आपको टाइप करना है वन और यहाँ पे भी टाइप करना है वन। उसके बाद आना है यहाँ पे ए टू के पास और टाइप करना है is equal to A one, गुना का सिंबल देना है और फिर टाइप करना है आपको बी वन। इंटर करना है। इंटर करने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे वन आ जाएगा क्योंकि दोनों में हम गुना किए वन आ जाएगा। अब यहाँ पे टाइप करना है टू थ्री फोर, ये सीरीज आपको खुद से टाइप कर लेना है। कहाँ तक टाइप करना है तो टेन तक। टेन तक टाइप करने के बाद ये सीरीज आप ऐसे टाइप कर लेंगे इस तरह से। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये सीरीज़ में ही होना चाहिए, इसे आप चेंज भी कर सकते हैं। जैसे हमने कर लिया पच्चीस, उनतीस, तीस, पैंतीस, चालीस, इस तरह से मैंने इसे टाइप कर लिया। जो मैंने लिखा है टेबल उसी का ड्रॉ होगा। अब आपको करना क्या है, इस डाटा को सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। डाटा सेलेक्ट करने के बाद डाटा टैब में जाना है। आपको यहाँ पे व्हाट इफ एनालिसिस का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करना है तो एक ऑप्शन दिखाई देगा डाटा टेबल का। डाटा टेबल पे आपको क्लिक करना है। इनपुट रे सेल का ऑप्शन दिखाई देगा, इनपुट रो सेल का, इसमें ए वन टाइप करना है और कॉलम इनपुट सेल का ऑप्शन दिखाई देगा, इसमें आपको बी वन टाइप करना है। बी वन टाइप करने के बाद यहाँ से ओके बटन पे क्लिक करना है। ये टेबल आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे ड्रॉ हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप किसी भी टेबल को ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं व्हाट इफ एनालिसिस का डाटा टेबल ऑप्शन। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.